हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग इतिहास के बहुत ढेर सारे प्रश्नों का सल्यूशन जो है कर चुके हैं और हमने बहुत ही विस्तार पूर्वक सारी चीज़ों को डिस्कस कर लिया है और अब आप लोगों को हिस्ट्री पे बहुत अच्छा कमांड भी हो गया होगा, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। और ये भी उम्मीद करते हैं कि आप लोग पीछे से रिविज़न भी कर रहे होंगे। तो बच्चा लोग चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। और आज आपके सामने है पहला प्रश्न, गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह निम्न में से कब शुरू किया? गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू किया था बच्चा लोग? पहला ऑप्शन है 1940, दूसरा है 1947, तीसरा है 1942 और चौथा है 1945। बताएंगे गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू किया था, आप लोगों को ये बताना है। शानदार प्रश्न है और बहुत आसान है, आप सभी को पता है क्या है जो सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल सही हो जाएगा। 1940 में महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया था। यानी कि यहाँ पे इन्होंने कहा कि हर व्यक्ति अपने आप को गांधी समझे, हर व्यक्ति अपने आप को लीडर समझे, कोई एक लीडर नहीं होगा कि उसकी गिरफ्तारी के बाद आंदोलन ठप हो जाए। यानी कि यहाँ पे हर कोई लीडर समझेगा, यानी कि हर कोई क्या है अपने आप को नेता समझेगा। तो इसी को कहा गया व्यक्तिगत सत्याग्रह, यानी कि हर किसी का व्यक्तिगत रूप से रिस्पॉन्सिबिलिटी है आंदोलन के प्रति। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, कह रहा है व्यक्तिगत सत्याग्रह के अंतर्गत महात्मा गांधी द्वारा द्वितीय सत्याग्रही निम्न में से किसे मनोनीत किया गया था? ये क्वेश्चन आयोग के द्वारा बहुत बार पूछा गया है। बताएंगे बच्चा लोग, व्यक्तिगत सत्याग्रह के अंतर्गत महात्मा गांधी जी ने द्वितीय सत्याग्रही निम्न में से किसे घोषित किया था? पहला ऑप्शन विनोबा भावे, दूसरा जवाहरलाल नेहरू, तीसरा मदन मोहन मालवीय और चौथा है वल्लभ भाई पटेल। बताएंगे बच्चा लोग आपके हिसाब से कौन है जो सही हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपके जो द्वितीय हैं वो हैं आपके जवाहरलाल नेहरू, ये आपके सेकंड सत्याग्रही हैं। आयोग फर्स्ट भी पूछता है, ये फर्स्ट सत्याग्रही हैं। आयोग ने थर्ड भी पूछा है, ये थर्ड सत्याग्रही हैं। याद रखिएगा बच्चा लोग, ये तीन क्वेश्चन आपके एक क्वेश्चन में समाहित हैं। प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे, द्वितीय सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू, तृतीय सत्याग्रही आपके वल्लभ भाई पटेल को महात्मा गांधी ने घोषित किया था व्यक्तिगत सत्याग्रह के समय। तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण तथ्य हैं, तीनों बातें याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, कह रहा है आज़ाद हिंद फौज का गठन निम्न में से कब किया गया? आज़ाद हिंद फौज का गठन कब किया गया था आपको ये बताना है। आपके सामने है ऑप्शन 1940 ईस्वी, 1941 ईस्वी, 1942 ईस्वी, 1900 आपका यहाँ पे होना चाहिए था तिरालीस। बताएंगे क्या है जो सही हो जाएगा। आपके आज़ाद हिंद फौज का गठन कब किया गया था? आपको ये बताना है। याद रखेंगे जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर दो, यानी कि 1941 में आज़ाद हिंद फौज का गठन किया गया था। और इसका गठन किसने किया था? कैप्टन मोहन सिंह ने। कैप्टन मोहन सिंह ने इसका गठन किया था। याद रखिएगा, कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज का गठन 1941 ईस्वी में किया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यही इसके पहले सेनापति या संस्थापक हैं। अगला कह रहा है, आज़ाद हिंद फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस ने कब संभाली थी? सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज का कमान कब मिला है? 1941 में, 1942 में, 1943 में या 1944 में? आपके सामने है ऑप्शन और आपको देना है जवाब। कब आपके सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज की कमान मिली, जिसकी स्थापना 1941 में आपके कैप्टन मोहन सिंह ने किया था। तो याद रखेंगे चलो क्या है जो सही हो जाएगा। बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। उन्नीस में सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज की कमान मिली, जो इकतालीस में बना, जिसको मोहन सिंह ने बनाया। इसको सुभाष चंद्र बोस ने बहुत आगे ले गए और इसको उन्नीस में इनको सौंप दिया था मोहन सिंह ने। इसके बाद इसको और ज़्यादा विस्तार देने का काम सुभाष चंद्र बोस ने किया था। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, आयोग का पूछा हुआ है, कह रहा है आज़ाद हिंद फौज की महिला ब्रिगेड का क्या नाम था? आज़ाद हिंद फौज की महिला ब्रिगेड का क्या नाम था बच्चा लोग? ये पीसीएस में क्वेश्चन आया हुआ है, याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहला ऑप्शन है अहिल्याबाई, दूसरा है कस्तूरबा बाई रेजिमेंट या कस्तूरबा रेजिमेंट, तीसरा है रानी झांसी रेजिमेंट और आपका चौथा है इनमें से कोई नहीं। बताएंगे आपके आज़ाद हिंद फौज में महिला ब्रिगेड का क्या नाम था। आपके सामने ऑप्शन है और आपको देना है जवाब। आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? तो बिल्कुल आप सभी का जो सही उत्तर है वो है option number three, Rani Jhansi regiment इन्होंने नाम रखा था महिला ब्रिगेड का। ये क्वेश्चन आयोग के द्वारा पूछा गया है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी आयोग का पूछा हुआ है बच्चा लोग। कह रहा है 6 नवंबर उन्नीस ईस्वी को जापानी सेना द्वारा आज़ाद हिंद फौज को अंडमान और निकोबार द्वीप सौंप दिए गए। आईएनए द्वारा इन द्वीपों का क्या नाम रखा गया? ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आपको ये पता होना चाहिए क्या है जो सही हो जाएगा। पहला ऑप्शन है शहीद एवं स्वराज द्वीप, दूसरा है नेहरू एवं गांधी द्वीप, तीसरा है सिंधु एवं सरस्वती द्वीप और चौथा है सुभाष एवं आज़ाद द्वीप। आपको बताना है 6 नवंबर उन्नीस ईस्वी को जापानी सेना द्वारा आज़ाद हिंद फौज को अंडमान और निकोबार द्वीप सौंप द्वीप सौंप दिए गए।
आईएनए द्वारा इन द्वीपों का क्या नाम रखा गया था? तो जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, शहीद और स्वराज द्वीप इसका नाम रख दिया था सुभाष चंद्र बोस ने जब उनको ये द्वीप मिल गए थे, शहीद एवं स्वराज द्वीप। Very very important question. अगला देखिए बच्चा लोग, महात्मा गांधी को बापू की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी को बापू की उपाधि किसने दिया है? पहला ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा है विनोबा भावे, तीसरा है एनी बेसेंट और चौथा है सुभाष चंद्र बोस। और ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है बच्चा लोग, दीजिएगा जवाब। कौन है जो महात्मा गांधी को बापू की उपमा दे रहे हैं, उपाधि दे रहे हैं? तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल और बिल्कुल सही है बच्चा लोग, जवाहरलाल नेहरू ने ही महात्मा गांधी को बापू की उपाधि दी थी। सबसे पहले यही हैं जिन्होंने महात्मा गांधी को बापू कहकर संबोधित किया था। अगला क्वेश्चन भी देखिए बच्चा लोग, शानदार है। कह रहा है सरकारी एजेंसी के अनुसार सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु एक हवाई दुर्घटना में निम्न में से कहाँ हुई थी? आपको बताना है सरकारी एजेंसी के अनुसार सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु एक हवाई दुर्घटना में हुई थी, वो दुर्घटना कहाँ हुई थी? आपके सामने है ऑप्शन। पहला ऑप्शन है जापान, दूसरा है जर्मनी, तीसरा है ताइवान और चौथा है सिंगापुर। क्या हो जाएगा बच्चा लोग आपके हिसाब से सही जवाब? तो याद रखेंगे जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर ताइवान। ताइवान में ये दुर्घटना हुई थी, ऐसा जो है सरकारी एजेंसियों के द्वारा बताया गया है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, महात्मा गांधी के लिए 1944 ईस्वी में सर्वप्रथम राष्ट्रपिता शब्द का प्रयोग किस व्यक्ति द्वारा किया गया था? आपको बताना है महात्मा गांधी के लिए 1944 ईस्वी में सर्वप्रथम राष्ट्रपिता शब्द का प्रयोग किस व्यक्ति ने किया है? पहला है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा है सुभाष चंद्र बोस, तीसरा है रविन्द्रनाथ टैगोर और चौथा है तिलक। बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो सही हो जाएगा, ये भी आयोग ने कई बार पूछा है। आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है। सुभाष चंद्र बोस ने ही 1944 ईस्वी में रेडियो पर पहली बार कहा था कि राष्ट्रपिता हम लोग आप अपने देश को आज़ाद करने के लिए अंतिम लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, हमें आशीर्वाद दीजिए। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो दो है बिल्कुल सही है, सुभाष चंद्र बोस। अगला देखिए, महात्मा गा-, अच्छा गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने प्रदान किया था? गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने प्रदान किया था? इसका उत्तर भी मेरे सभी बच्चों को पता है। रविन्द्रनाथ टैगोर, ज्योतिबा फूले, रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले या कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग महात्मा गांधी को या गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दिया है? आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है फर्स्ट, रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा की उपाधि दिया था गा-, गांधी को।
और गांधी जी ने रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी थी, ये भी याद रखिएगा। ये पूछे कि गुरुदेव की उपाधि महात्मा गांधी ने किसको दिया है? रविंद्रनाथ टैगोर को दिया है। आपकी महात्मा गांधी के जो गुरु थे वो कौन थे बच्चा लोग? गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे और गोखले के राजनीतिक गुरु रानाडे थे। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है तो इसको ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। गांधी जी के गुरु गोखले, गोखले के गुरु रानाडे। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन। महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स किसने संबोधित किया? महात्मा गांधी को किसने कहा कि वन मैन बाउंड्री फोर्स है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चा लोग, one man boundary force Mahatma Gandhi को किसने कहा है? माउंट बेटन ने कहा है, लिन लिथगो ने कहा है, इरविन ने कहा है या वेलिंगटन ने कहा है? किसने महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स की उपमा दी है? इसका उत्तर भी मेरे सभी बच्चों को पता है, कौन हो जाएंगे? माउंट बेटन ने महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स की उपाधि या उपमा प्रदान की थी। अगला क्वेश्चन भी देखिए आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कह रहा है सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु निम्न में से कब हुई? आपको बताना है सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु कब हुई है। पहला कह रहा है 18 अगस्त 1945, दूसरा कह रहा है 17 जुलाई 1944, तीसरा कह रहा है 18 मार्च 1946, यहाँ पे होगा 1946, और फिर कह रहा है 26 जनवरी 1946। बताएंगे बच्चा लोग क्या है जो सही हो जाएगा आपके हिसाब से, कौन सा वो डेट या ईयर है जिसमें ऐसी दुर्घटना घटित हुई थी। हमारे देश की आज़ादी के लिए सबसे ज़्यादा दूर दूर तक भ्रमण करने वाले व्यक्ति, सबसे ज़्यादा दूर दूर तक अपने देश की आज़ादी के लिए प्रयासरत व्यक्ति सुभाष चंद्र बोस, जिनको नेताजी कहा जाता था, इनकी जो मृत्यु है ये 18 अगस्त 1945 ईस्वी को हुई, ऐसा माना जाता है। ऑप्शन नंबर आपका जो फर्स्ट है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन। निम्न घटनाओं का सही क्रम में आपको लगाना है। आपके सामने घटनाएं हैं, इन घटनाओं को आपको क्रम में लगाना है, कूट की सहायता से उत्तर देना है। घटनाओं को देख लीजिए। पहली घटना है आपका वेवेल योजना, दूसरा है शिमला सम्मेलन, तीसरा है नौसैनिक विद्रोह और चौथा है कैबिनेट मिशन योजना। आपके सामने हैं बच्चा लोग सारे ऑप्शन और अब आपके सामने कूट भी है, कूट की सहायता से उत्तर देना है। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। पहले में है कि आपका पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा।
दूसरे में है तीसरा, दूसरा, पहला और चौथा, और आपका मतलब सी में है दूसरा, तीसरा, चौथा और पहला, और डी में है चौथा, तीसरा, दूसरा और पहला। यानी कि आपको देना है जवाब। अब आप सारे इवेंट को देख लीजिए और फिर आप लोग कूट की सहायता से उत्तर दे सकते हैं। ये सारे काफ़ी फेमस इवेंट हैं तो इनको सॉल्व करने में समस्या नहीं होने वाली है बच्चा लोग। आपका जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ये सारे आपके क्रम में लगे हुए हैं। पहले आपका बेबल योजना आया है, फिर शिमला सम्मेलन हुआ है, फिर नौसैनिक विद्रोह हुआ और उसके बाद आया कैबिनेट मिशन प्लान। तो ये सारे आपके क्रम में लगे हुए हैं, इसको याद रखेंगे बच्चा लोग। आपका ए बिल्कुल सही है, एक दो तीन चार, ये सारी घटनाएँ क्रम में लगी हुई हैं। अगला क्वेश्चन भी आपके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट है बच्चा लोग, ध्यान से सुनिएगा। 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों द्वारा समर्पण करने के बाद अंग्रेजी सरकार द्वारा उन पर मुकदमा निम्न में से कहाँ चलाया गया? पहला कह रहा है संसद भवन में, दूसरा कह रहा है लाल किले में, तीसरा कह रहा है ग्वालियर टैंक मैदान और चौथा कह रहा है आगा खां पैलेस। बताएंगे 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों पर समर्पण करने के बाद सरकार जो है वो मुकदमा कहाँ पे चलाई थी? तो आप सभी को ये पता है क्या है जो सही हो जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है, लाल किले में मुकदमा चला था, जहाँ पे जितने भी बड़े-बड़े वकील थे वो सारे लोग अपने मतलब जो है वकालत के लिए उतरे थे, अपनी मतलब कोर्ट में सालों बाद जो है आए थे इन सैनिकों के बचाव में, जिसमें जो नेतृत्व कर रहे थे वो भूला भाई देसाई कर रहे थे। ये क्वेश्चन भी आता है कि सारे वकीलों का नेतृत्व कौन कर रहे थे उस समय? भूला भाई देसाई कर रहे थे। उस समय जवाहरलाल नेहरू, पटेल सभी लोग अपने वकील की वर्दी में उतरे थे इन लोगों को बचाने के लिए। ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल सही है, लाल किला। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कह रहा है शाही नौसेना विद्रोह निम्न में से कब हुआ? शाही नौसेना विद्रोह कब हुआ है बच्चा लोग? पहला कह रहा है 25 फरवरी 1946, दूसरा कह रहा है 18 फरवरी 1946, तीसरा कह रहा है 18 जनवरी 1946 और चौथा कह रहा है 16 सितंबर 1900, यहाँ पे भी होगा आपका 46। चलिए दीजिएगा जवाब बच्चा लोग। शाही जो आपका नौसेना विद्रोह हुआ है ये कब हुआ है? विथ डेट आयोग ने पूछा हुआ है, इसलिए आपको विथ डेट बताना है क्या है जो सही हो जाएगा। तो आपका जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। 18 फरवरी 1946 ईस्वी को शाही नौसेना का विद्रोह हुआ था। ये डेट याद रखिएगा, 18 फरवरी 1946 ईस्वी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चा लोग, 18 फरवरी 1946।
सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष कौन रहे थे? बहुत ही शानदार प्रश्न है बच्चा लोग, आयोग ने कई बार पूछा है सबसे लंबे समय तक कांग्रेस का अध्यक्ष किसने, मतलब अध्यक्षता किसने की या कौन अध्यक्ष रहे थे। आपके सामने है ऑप्शन और आपका मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पहला है, दूसरा जे बी कृपलानी, तीसरा है सुभाष चंद्र बोस और चौथा है विनोबा भावे। आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको बताना इनमें कौन है जो सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे थे। आपको इनमें से पता होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आयोग ने इसको कई बार पूछा है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ही सबसे लंबे समय तक कांग्रेसी अध्यक्ष रहे हैं, ये याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगला कह रहा है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कब से कब तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे? 1940 से 45, 1940 से 44, 1940 से 46 या 1940 से 47। बताएंगे आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा बच्चा लोग। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कब से कब तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे? जो सबसे लंबे समय तक कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति हैं, आपको उनका नाम पता ही है, ईयर भी याद रखिएगा, 1940 से लेकर 46 तक लगभग छः वर्षों तक ये रहे हैं, मोटा मोटा पाँच वर्ष, लेकिन अगर आप देखेंगे तो लगभग छः वर्ष के आसपास इनका अध्यक्षता इन्होंने किया। इस बीच कांग्रेस का अधिवेशन नहीं हुआ था, लगातार ये पाँच से छः वर्ष तक अध्यक्ष बने रहे, इसलिए सबसे लंबा कार्यकाल इनका हो गया और इसीलिए आयोग ने यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, देश की आज़ादी के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? यानी कि जब देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जे बी कृपलानी, विनोबा भावे, नेहरू या पटेल। आपको बताना इनमें से कौन है जो आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। और ये क्वेश्चन भी आपका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आयोग ने इसको भी पूछा हुआ है। तो क्या है बच्चा लोग, बिल्कुल आपका जो सही है वो है आपका option number first, J B Kripalani. J B Kripalani थे जब देश आज़ाद हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? किसने महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर कहा? विंस्टन चर्चिल ने, विक्टोरिया ने, जॉर्ज पंचम ने या एलिजाबेथ ने? बताएंगे महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर किसने कहा? जो कि महात्मा गांधी सिर्फ आधा कपड़ा पहनते थे, यानी कि सिर्फ लंगोट पहनते थे, ऊपर की शरीर उनकी विदाउट ड्रेस रहती थी, इसीलिए उन्होंने मतलब उनको जो है विंस्टन चर्चिल ने कहा था कि अर्धनंगा फकीर। जब वो लंदन गए थे विक्टोरिया से मिलने के लिए, तो विंस्टन चर्चिल ने कहा कि आप कोट पैंट पहन के हमारी महारानी से मिलिए, ऐसे आधे कपड़े में आपको उनसे मिलने की अनुमति नहीं है। और उन्होंने उनको अर्धनंगा फकीर कह के अपमानित किया। गांधी जी ने भी वहाँ पे बहुत स्वाभिमान पूर्वक बात की और उन्होंने कहा कि अगर आपकी महारानी हमें आधे कपड़े में हमसे मीटिंग नहीं कर सकती हैं तो हमें उनसे मीटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि उन्होंने कहा कि हमारे इस हालत के लिए जो ज़िम्मेदार हैं वो आप लोग हैं। हमारे जो ये दुर्दशा है, हमारे पास जो खाने की, कपड़े की और सब चीज़ों की कमी है वो आपकी वजह से है और आप लोगों को हमें ऐसे देखने में शर्मिंदगी महसूस हो रही है, तो हमें आपकी रानी से मुलाकात नहीं करना है। और ये वापस लौट आए थे। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, आपके सामने है ऑप्शन, कह रहा है महात्मा गांधी को मलंग बाबा की उपाधि किसने दिया था? महात्मा गांधी को मलंग बाबा की उपाधि किसने दिया था? आपके सामने चार ऑप्शन हैं और आपको देना है जवाब। पहला है इरविन, दूसरा है पश्चिम सीमा के कबीलाई लोगों ने, तीसरा है किसानों ने, चौथा है उत्तर पूर्वी क्षेत्र के जनजातियों ने। आपको बताना है महात्मा गांधी को मलंग बाबा की उपाधि किसने प्रदान किया था। और ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, आयोग का पूछा हुआ है और आपने सॉल्व भी किया है, हमने अभी जल्द ही इसे सॉल्व किया है तो सभी को पता है और बच्चों ने ये पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं। आपके जो पश्चिमी सीमा प्रांत के कबलाई क्षेत्र हैं जिनका नेतृत्व आपके खान अब्दुल गफ्फार कर रहे थे, खान अब्दुल गफ्फार खान के ही इलाके के लोगों यानी कि उत्तर पश्चिम क्षेत्र के लोगों ने, जो वहाँ के कबीलाई लोग हैं, उन्होंने महात्मा गांधी को मलंग बाबा की उपाधि दी थी। तो बच्चा लोग, उम्मीद है आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी और अब आप लोगों को हिस्ट्री पे कमांड महसूस हो रहा होगा। अगर कमांड आ रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें अपनी एक्सपीरियंस, अपने अनुभव को। और हम लोग अभी भी क्लास को जारी किए हुए हैं, जब तक ये अस्सी क्लास पूरा नहीं हो जाता चलता रहेगा, हो सकता उसके बाद भी चलता रहे। जितना होगा संभव हम आपको प्रैक्टिस कराते रहेंगे, आप लोग भी जितना संभव हो मेहनत करते रहिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ और नई चीज़ें सीखेंगे, पुरानी चीज़ों का रिविज़न करेंगे। Thank you बच्चा लोग, thank you, thank you so much.